हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel Priya real vlog. और आज है शनिवार और अभी ब्लॉग मैं डेढ़ बजे दोपहर में स्टार्ट कर रही हूँ, क्योंकि मैं जा रही हूँ नेपाल में जो सबसे प्रसिद्ध माता जी का स्थान है, जो बहुत ही फेमस मंदिर है माता जी का, मतलब लेडीज़ में उनके मंदिर पे। और अभी दोपहर के डेढ़ बज रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोग के साथ ब्लॉग शेयर किया जाए। और आज मेरी बुआ के छोटे बड़े वाले बाबू का birthday है, कृष्णा, तो आओ इसका birthday है आज, तो इसके birthday के मतलब अवसर पे बोल सकते हैं जा रहे हैं हम लोग मंदिर।
हेलो।
सुबह ही जाने का प्लान था, लेकिन जो कंपनी की गाड़ी है फूफा जी की नहीं मिल पाई, तो दोपहर में प्लान बना कि दोपहर में चलते हैं। तो अभी सब लोग हो गए तैयार। मैंने ये वाला सिंपल सा सूट वेयर किया हुआ है और इसका दुपट्टा घर पे ही छूट गया, तो मैं ये वाली दुपट्टा इस पर लगा ली हूँ। और अभी भाई, हम और सिस्टर मेरी, बुआ, फूफा सब लोग रेडी हैं, बस गाड़ी का वेट हो रहा है। गाड़ी फटाफट से आएगा, हम लोग निकलेंगे। और कैसी लग रही हूँ मैं comment करके बताइएगा मुझे। बस है ना, इसका दुपट्टा घर पे छूट गया जल्दी जल्दी में, तो मुझे दुपट्टा लगाना पड़ा है। I think अच्छा लग रहा है कि नहीं, देखती हूँ, अगर नहीं अच्छा लगेगा तो मैं दुपट्टा चेंज कर लूँगी। और चलिए फिर ब्लॉग कंटिन्यू करते हैं। आज का ब्लॉग मैं ऐसे ही छोटा सा दिखाऊंगी, तो चलिए चलते हैं, बाय बाय। गाइस, तो यहाँ मैं हम लोग निकल गए थे घर से और मतलब कि रूम से मंदिर जाने के लिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इस वीडियो में मैं उस मंदिर का टूर नहीं कराऊंगी, वो मंदिर नहीं दिखाऊंगी। नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो सेपरेट वीडियो मैं बनाऊंगी मंदिर का, क्योंकि मैंने वहाँ पे स्टार्टअप किया था और मैंने वहाँ पे एंड भी किया है, तो वो पूरा वीडियो एक प्रॉपर मंदिर का आएगा। तो यहाँ जा रहे थे रास्ते में, रास्ते का थोड़ा सा व्यू मैंने शूट किया है। ये बहुत ही जैसे कि रूम से और मंदिर का रास्ता डेढ़ से दो घंटे का था, I think कि इतना टाइम लगा था। और बहुत सारी इधर फैक्ट्रियाँ हैं। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि ये एरिया जिस एरिया में हम लोग हैं अभी नेपाल में, बहुत इंडस्ट्रियल एरिया है। यहाँ पे बहुत सारी फैक्ट्रीज़ हैं, बहुत सारी कंपनियाँ हैं अलग अलग प्रोडक्ट की, और मैन्युफैक्चरिंग बहुत होती है इधर। तो और ये जो स्कूल मैं दिखा रही हूँ ये है मेरी बुआ के लड़कों मतलब बच्चों का स्कूल, डी ए वी कॉलेज करके कुछ है। तो और आ, फिर रास्ते में ये मुझे दिखा था, एक साइड हम लोग गए थे जिधर थोड़ा सा विलेज एरिया टाइप का था, उधर बहुत सारे मक्के के खेत थे, बहुत सारे, मैं तो थोड़ा सा दिखा रही हूँ ना, पूरे प्लॉट के प्लॉट मक्के की खेती थी और बहुत ही ज़्यादा इधर मक्के की खेती होती है I think की। और गेहूँ की फसल इधर बहुत अच्छी नहीं थी, आप लोग देख सकते हैं, लेकिन मक्के की फसल ना बहुत ही शानदार थी और बहुत लोगों ने बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मक्के लगाए हुए थे और बहुत ही अच्छा लगा। फिर
हम अब पहुंच गए हैं, आते हैं हम चलते हैं हम पूजा करने, आप भी चलिए। हाय।
बोलो। पीछे पड़े आइल बानी माता जी के, हे पड़े चली। पीछे लाके रोकले बाना।
जंपिंग जवाब चलते हैं, जंपिंग जवाब।
और भाई ने तो मंदिर पे एंट्री कर ही दिया, वो बोल रहा था बहुत ही क्यूट लगा, तो मैंने वॉश ओवर नहीं किया, उसको ऐसे ही डाल दिया है। और यहाँ मंदिर से पूजा करके हम लोग नीचे उतर रहे थे। सिस्टर है हाय कर रही है आप लोगों को। तो और इसके बाद से हम लोग घर के लिए निकल गए थे। पूजा करने के बाद तीन बज गया था शाम का, तीन साढ़े तीन हो गया था मंदिर, तीन साढ़े तीन या फिर चार, ऐसे कुछ टाइम हो रहा था, एग्जैक्ट टाइम याद नहीं है। और हम लोग गाड़ी में थे, अब निकल गए थे घर के लिए आने के लिए। तो फिर रास्ते में हम लोग रुके थे और मैं आपके साथ दिखाऊंगी कि जो हम लोग जहाँ पे हैं बीरगंज नेपाल में, वहाँ का फेमस होटल मकालू होटल, जिसको मैं बाहर से भी दिखाऊंगी और अंदर से भी दिखाऊंगी। हम लोगों ने वहाँ आ, सब लोग गए थे और वहाँ पे हम लोगों ने नाश्ता वास्ता किया था। फिर घर पे आए थे मीठा और केक लेके। तो यहाँ देखिए नेपाली गार्ड बैठे हैं, मैं आपको थोड़ा सा दिखा रही हूँ क्योंकि मैं सोच रही थी ना अगर इनको कैमरा दिखे तो सोचेंगे क्या कर रही है। देखिए होटल मकालू, और यहाँ मैं आ गई थी। तो मैं बताऊँ कि यहाँ पे मेरी जो बुआ है उनकी जो सबसे छोटी ननद है, तो उनके हस्बैंड यहाँ कैश काउंटर पे रहते हैं, जॉब करते हैं एज ए मतलब कि मैनेजर टाइप का कुछ है पोस्ट। तो यहाँ सब लोग आ गए थे और बहुत ही हरासमेंट टाइप का लग रहा था क्योंकि दूर कहीं जाना और आने में थोड़ा सा हो जाता है हरासमेंट। तो यहाँ मैं फूफा से पूछ रही थी कि क्या क्या है, मतलब कि खाने पीने का या फिर कब निकलेंगे, क्योंकि ड्राइवर को ना कंपनी की गाड़ी थी तो कहीं जाना था, तो वो बोल रहा था कि लेट हो रहा है। तो फूफा जी बोले नहीं कुछ नाश्ता करके चलते हैं। फिर यहाँ सब लोग बैठे थे, इंजॉय कर रहे थे। मैं फ़ोटोज़ क्लिक करवा रही थी यहाँ पे ताकि आप लोग मेरे इंस्टाग्राम पे देख सकते हैं, अगर इंस्टाग्राम पे नहीं होंगे तो देख सक आ जाइएगा। और यहाँ जो मैं बता रही थी वो हैं फूफा जी, और ये जो कुर्ता पहने हुए हैं मेरे फूफा जी हैं, और ये जो हैं वो मेरी बुआ के सबसे छोटे वाली ननद के हस्बैंड हैं, जो मैंने अभी बताया कि जॉब करते हैं यहाँ पे। तो मैं थोड़ा सा शूट कर ली थी। और हाँ, अगर मेरी यहाँ की इस ट्रिप की फ़ोटोज़ और रील्स देखनी है तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे जा सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का नेम है Priya Dwivedi nine nine one nine. वहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ से डायरेक्ट मैसेज करके मुझे मुझसे बात कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। और चलिए आगे वीडियो में दिखाते हैं क्या क्या खाते पीते हैं। और सब लोग यहाँ बैठ के एंजॉय कर रहे थे। नीचे ही फ्लोर पे हम लोग थे, ऊपर नहीं थे, क्योंकि ड्राइवर ना बहुत तेज़ी कर रहे थे कि लेट हो रहा है, कंपनी की गाड़ी है, जाना था कहीं, तो इसके लिए जल्दी जल्दी थोड़ा सा हम लोगों ने नाश्ता वास्ता किया, उसके बाद घर आ गए, क्योंकि घर पे भी birthday सेलिब्रेट करना था, केक वेक कट करना था और खाना भी बनाना था। I think कि बारह से चौदह लोग का खाना बनाना था। तो फूफा जी बोल रहे थे कि जल्दी चलेंगे, फिर बहुत रात हो जाएगा केक वेक कटने में, तो जल्दी चलेंगे तो फिर जल्दी सब कुछ होगा। तो यहाँ मैं कोल्ड ड्रिंक पी रही थी।
और यहाँ मैं सीरियस इसलिए दिख रही हूँ क्योंकि यहाँ पे ना मैं फ़ोटो क्लिक करवा रही थी, सिस्टर फ़ोटो क्लिक कर रही थी। I think कि ये फ़ोटोज़ मैंने अपलोड कर दी हैं, नहीं अभी मैंने अपलोड नहीं करी हैं इंस्टाग्राम पे। जाइएगा अगर आप लोग यहाँ से इंस्टाग्राम पे मेरे तो दिख जाएगा वो फ़ोटोज़ वहाँ पे। तो सब लोग मस्ती कर रहे थे। चलिए, और नाश्ता करने के बाद, कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद, हाँ सॉरी कोल्ड ड्रिंक पीने के बाद हमने खाया था फ्राइड मोमोज वेज मसाला। यहाँ पे थोड़ी सी ग्रेवी जैसे थी और अपने वहाँ जैसे इंडिया में जो मोमो मिलता है उसका जो लेयर होता है ना बहुत ही बहुत ही पतला होता है, बहुत ही पतला। यहाँ पे थोड़ा सा मोटा था। I think ये फ्राई करने के वजह से हुआ था कि क्यों, बट मोटा था इसका लेयर। बाकी टेस्ट के अकॉर्डिंग हमारे इंडिया जैसे ही यहाँ का टेस्ट था, लेकिन इसके जो ऊपर का लेयर है देख सकते हैं काफ़ी मोटा था। हम लोग के वहाँ बहुत ही पतली वाली बनती है मोमो की लेयर। और यहाँ पे ना ये बेबी कॉर्न था, इसको पता नहीं कैसे उन्होंने बनाया था, मतलब होटल वालों ने, बहुत ही अच्छा लग रहा था। इसका टेस्ट मुझे मोमो से भी ज़्यादा अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लग रहा था। और यहाँ फूफा जी सबको दे रहे थे क्योंकि ये थोड़ा बाद में आया था मोमो खाने के बाद, और सब लोग खा रहे हैं मज़े से देखिए। और बहुत ही अच्छा रहा birthday का दिन। I think कि ये इस ब्लॉग में मैं birthday ना सेलिब्रेट करने का ब्लॉग डाल पाऊँ, अगले वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी हमने क्या क्या बनाया, कैसे कैसे किया। I think बहुत सारी वीडियोज़ अभी अच्छी अच्छी आने वाली है नेपाल आने के बाद की, तो आप लोग ज़रूर से प्यार दीजिएगा। और इस वीडियो को यहीं एंड करेंगे क्योंकि इस वीडियो की लेंथ की मैं बात करूँ तो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो गई है। तो चले मिलेंगे नए वीडियो में। अगर आप मेरे इंस्टाग्राम पे नहीं हैं तो आ जाइएगा, फॉलो करिएगा, वहाँ से बातें करते हैं, अच्छा लगता है। मैं वहाँ लाइव भी आती हूँ एंड आप सभी के मैसेज का रिप्लाई करती हूँ। और यहाँ मैं दिखा रही हूँ नेपाल पुलिस का जो ये टैटू जैसे लगा था, क्या बोलते हैं इसको, स्टैचू, ये आ, आ, क्या था, कागज़ का जैसे होता है स्टैचू था, वैसे सेम यहाँ की पुलिस का भी ड्रेस इसी कलर का होता है। तो रास्ते का मैंने थोड़ा सा शूट किया। और चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं अपने नए वीडियो में। Till then bye bye. अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और एंजॉय करिए। Bye bye.